पूरे दिन लगी रहेगी। धन और बल से युक्त, पढ़ने में रुची रखने वाले और मित्रों से युक्त होते हैं। चंद्रमा आज ब्रिहस्पती के नक्षत्र में चल रहे हैं और ब्रिहस्पती की नवी द्रिष्टी पढ़ने से चंद्रमा के शुभत्य में और बृध्धी होगी। रुके हुए काम संपन होंगे और सहयोगात्मक रवईया काइम रहेगा। मेश रासी वाले जातकों के लिए इच्छा सक्ती और प्रवल आत्मिश्वास कार्योजनाव को सफल बनाएंगे। धन, लाफ, मन मुताविक बना रहेगा और सासन सत्ता वे अधिकारियों का शहयोग जारी रहेगा। सरकारी कामकाज पूरे होंगे और साजेदारी के कामों में सफलता मिलेगी। मगर कुछ मामलों में मानसिक दबाव और घर ग्रिहस्ति के प्रती चिंता का संकेत मिलता है। अपने सामान के प्रती सावधानी या पेक्षित है, चोरी होने या गायब होने का अंदेशा बुनता है। हाला कि नीजी निवेश, वाहन और प्रापर्टी के मामले में आज का दिन अनकूल रहेगा, मा के स्वास्त में सुधार और सहयोग संभावित है। विद्याथियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिध्ध होगा और पुरयास पूरे होंगे। ब्रिश राशी के राश्ष्वामी सुक्र पंचम भाव में नीच के होकर बैठे हैं। विद्याथियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा, प्रयास करें, सफलता मिलेगी और वैवाहिक प्रस्ताव फलिहूत होंगे। मिथुन राशी वाले जात्कों के लिए रचनात्मक सक्रियता में ब्रिध्धी होगी, ग्रियोपयोगी वस्तुओं में निवेश होगा और पारिवारिक प्रेरणा बनी रहेगी। कार्योजनाओं में शहयोग मिलता रहेगा, सरकारी कामकाज पूरे होंगे, मगर साजहेदारी के कामों में रुकावट की संभावना बनती है। हाठिक LAGBMAN मुताबिक मिलता रहेगा और नई कार्योजनाओं में शुरूवात संभव है। मगर कुछ मामलों में निर्णे लेने में भ्रहम की इस्थिती और लेन देन में सावधानी रखनी चाहिए विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अनकूल है अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और मांगलिक कारियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा करक राशी के जातकों के लिए रचनात्मक सक्रियता बनी रहेगी और नेत्रित करने की छमता का विकास होगा अनावर्शक खर्च अंचाही यात्रा भी संभावित है विभागी करमचारियों से सहयोग और कारियोजनाओं में सफलता मिलेगी विभारिक पर्च सक्रिय रहेगा और नई कारियोजनाओं के प्रस्ताव लागू करेंगे आर्थिक लाव की इस्तिती मन मुताविक बनी रहेगी और स्वास संबन्थी जटिलताओं में कमी आएगी कुछ नई जिम्मेदारियों को पूरा करना पड़ेगा बिद्यार्थियों के लिए आज का दिन मेहनत वाला होगा अधेन अध्यापन में अभ्यास जारी रखें सफल रहेंगे और वैवाही प्रस्ताव फलिभूत होंगे सिंग राशिक जात्कों के लिए आर्थिक लाव की इस्तिती मन मुताविक बनी रहेगी और ब्यावसाई की योजनाओं में विकास होगा सासन सत्ताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा और नई कारियोजनाओं को लागू करने में मदद मिलेगी मित्रों और इस्तेदारों से भी लाव संभव है और आज की साजेदारी सफल रहेगी नकारात्मक विचारों वाले बक्तियों से दूर रहे कुछ मामलों में धन, खर्च, मानसिक तनाव, ग्रिहोपयोगी वस्तू में व्रिध्धी और अनावर्सक यात्राओं का संकेद भी मिलता है विध्याथियों के लिए आज का दिन सहयोगी है सिक्षा प्रतियोगिता में सफलता संभावित है साथ ही वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा कन्याराशिके जात्कों के लिए कारिश्षेतर में विकास और नई कारियोजनाओं की उपलब्धी का योग बनता है आर्थिक सहयोग बना रहेगा और मित्रों और सम्बंधियों से सकारात्म प्रेरणा मिलती रहेगी भागेवस काम अच्छे होंगे और आत्म विश्वास में ब्रिध्धी होगी मगर कुछ मामलों में भ्रमात्म की स्थिति और आय सम्बंधि संसाधनों में रुकावट का संकेद भी मिलता है हाला कि अधिकारियों का सहयोग और उनकी पेरणा बनी रहेगी और अपने बुद्धी कोशल से उसका हल निकालने में सफल रहेगे विध्याथियों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा तुला राशिके जातकों के चल रहे कारियोजनाओं में विकास होगा रुके हुए काम पूरे होंगे और नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा धार्मिक भावना में बृध्धियोगी और सरकारी कामों में सहयोग मिलेगा रचनात्मा कुरिया सार्थक होंगे नई कार योजनाओं के प्रस्ताव संभावित हैं और आर्थिक लाव मन मुताविक मिलता रहेगा मगर कुछ योजनाओं के रुकावट का संकेत भी मिलता है और कुछ योजनाओं सफलता पूर्वक पूरी होंगी राजनीतिक व्यक्तियों से मुलाकात और सरकारी सहयोग काइम रहेगा विद्यातियों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा सिच्छा प्रत्योगिता में सफलता संभावित है पिता के स्वास्त की चिंता और व्यावसाइक सावधानी अव्यक्षित है ब्रिश्चिक रासिके जात्कों के लिए स्वास्त संभाव में चलने से मानसिक दुष्चिंता और नकारात्मक सोच बनी रहेगी कुछ मामले लंबित हो सकते हैं मगर साजेदारी के प्रस्ताव लावधायक सिद्ध होगे पारिवारिक दायत की पूर्ती होगी नई कारियोजनाओं के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा छोटी यात्रा और देवदर्शन के योग बनते हैं संतान संबंधी मामलों में खर्च का संकेत मिलता है और वैवाहिक मामलों में रचनात्मक प्यास आर्ठक होंगे विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा और सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता संबावित है धनु राजिके जातकों के लिए कारेश्यत की सक्रियता बनी रहेगी और मानसिक संतुष्टी महसूस होगी साजे दारी के नए प्रस्ताव सामने आएंगे और योजनाये फलिभूत होंगी सरकारी कामकाज में लाव मिलेगा और सरचडी कारियों में सफलता संबावित है परिश्रम की प्रवरित्ती बरकरार रहेगी मगर स्वास संबंधी सावधानिया रखनी चाहिए बुद्ध सूर्य राहू की यूती आठमे घर में नकारात्मक विचारों को जन्म देगी व्यावसाईक अर्चने और निर्णाय लेने की छमता प्रभावित हो सकती है मगर साजे दारी लावधायक रहेगी संतान संबंधी मामलों में सफलता मिलेगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा मकर राशी के जात्कों को धैरी और सावधानी रखनी चाहिए राहु बुद्ध वा सूरे का योग आपके सात्मे भाव में और चंद्रमा छठमे भाव में चल रहे है नकारात्मक विचारों का उतार चढ़ाओ, मानसिक दबाओ, कारे चमता मेहरास और भ्रमात्मक इस्थिती का संकेत मिलता है ठोस और महत्पून लिणे सावधानी पुर्वक सोच समझ कर लेना चाहिए हाला कि विभागी अधिकारियों का सहयोग और सकारात्मक पेरना बनी रहेगी और काम करने में मन लगेगा सामाजिक प्रतिष्ठा में दिध्धी और संतान संबंधी मामलों में आत्मश्वास बढ़ा रहेगा और आर्थिक लाव में सहयोग मिलेगा सिख्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा कुम्भरासिके जात्कों के लिए प्रबल दिधिच्छा सक्ती बनी रहेगी और कारेच छेतर में विस्तार होगा नई कारियोजिनाओं के प्रस्ताओं लागू होंगे और आत्मश्वास में दिध्धी होगी सरकारी कामकाज में साजेदारी सफल रहेगी और आर्थिक लाव मन मुताबिक मिलता रहेगा पारिवारी कुरेणा बनी रहेगी मगर स्वास संबंधी जटिलताएं शारिरिक और मानसिक अस्तर को प्रभावित कर सकती है साथ ही विवादित मामलों के बढ़ने का संकेत भी मिलता है विद्याथियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा सिक्षा प्रत्योगिता में मेहनत करनी पड़ेगी सफलता संब्भावित है साथ ही वैवाहिक मामले अनुकूल रहेंगे मीन राशिक के जात्कों को कारे छेत में सावधानी रखनी चाहिए आपकी कारे उर्जा और आत्मिश्वास परभावित हो सकता है मगर पहले की चलिया रही योजनाओं में गती आएगी साजह दारी में लाव मिलेगा और कारे छमता बढ़ेगी धैर और संयम से काम लेते हुए रचनात्मा प्रयास जारी रखे साजह दारी और नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा आर्थिक छेत में सहयोग जारी है मगर स्वास संबन्दी सावधानिया भी रखनी चाहिए विद्याथियों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा सुच्छा प्रत्योगिता में प्रयास जारी रखे और वैवाहिक मामले अनकूल रहेंगे आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे वोम नमाश्यवाए